नमस्ते दोस्तों, TRS clips हिंदी में आपका स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए एंड एंजॉय द क्लिप। पता नहीं क्यों पर इंजीनियरिंग कॉलेज में मेरे थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर के बीच जो ब्रेक होती है उसमें मैंने एक फाइनेंस इंटर्नशिप की थी अर्नस्ट एंड यंग में, ई वाई में मुझे इंटर्नशिप मिल गई। और वहाँ की एक डिपार्टमेंट थी mergers and acquisitions, M and A. Basically जब लोग कहते हैं I am an investment banker, तो इन्वेस्टमेंट बैंकर्स एम एन ए में अक्सर काम करते हैं। और इन्वेस्टमेंट बैंकर्स के पास कुछ ऐसे वेबसाइट्स का एक्सेस होता है, एम एन ए के लोगों के पास कुछ ऐसे वेबसाइट्स का एक्सेस होता है जहाँ आपको बहुत डीप डेटा मिल जाती है। उससे मुझे मेरी करियर की शुरुआत वाली थोड़ी डेटा मिली थी जहाँ मुझे पता चला कि health is a very big in demand business, in demand curiosity. इसलिए हमारा चैनल फिटनेस चैनल था तब।
अच्छा।
पर ये बहुत बहुत छोटा एग्जाम्पल है। बेसिकली uh, आपके फ्रेंड्स होने चाहिए ऐसे ई वाई, बिग फोर वाले कंपनीज में। कॉर्पोरेट करियर्स के लोगों से आप बहुत कुछ सीख सकते हो, बहुत कुछ गेन कर सकते हो। पहले मैं बहुत बुराई करता था कॉर्पोरेट करियर्स के बाद, ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, क्यों ऐसी लाइफ चाहिए। विद एज मेरा गुस्सा जा चुका है और जजमेंट थोड़ी जा चुकी है। और आ, मैंने ये सीखा कि उनकी लाइफ भी अलग होती है, उनकी लाइफ भी स्पेशल होती है और उनके भी बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं। आप कुछ कहना चाहोगे?
नहीं, मैं मैं एग्री करता हूँ कि सबका अपना जोनर है यार, और हर किसी के पास आपको सिखाने के लिए कुछ है।
MLM marketing के बारे में सिखाइए सर,
MLM मुझे करीब करीब बाईस साल हो गए करते हुए।
एकदम बेसिक से सिखाइए, मतलब जिन लोगों को बिल्कुल नहीं पता, आप आप एक चार साल के बच्चे को कैसे समझाओगे?
चार साल के बच्चे को ऐसे समझाऊंगा कि आप कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में बाय करने जाते हैं, उसके अंदर एडवर्टीजमेंट कॉस्ट ऐड ऐड होता है, उसमें शाहरुख खान का पैसा ऐड होता है, उसके अंदर सी एंड एफ ऐड होता है, उसके अंदर डिस्ट्रीब्यूटर ऐड होता है। यानी अगर कोक आप बीस रुपये का पी रहे हैं तो वो बीस रुपये का नहीं बन रहा, वो दो रुपये का ही बन रहा है, एग्जाम्पल।
जी।
तो अठारह रुपये जो जा रहा है वो प्रोडक्ट के लिए नहीं जा रहा, वो जा रहा है उस चीज़ को कंज्यूम करने के लिए जो आप कर ही नहीं रहे, है ना।
हम्म। जी।
तो नेपाली भाषा में कस्टमर को बोलते हैं कष्ट करके मरने वाला।
हम्म।
अब दो रुपये की चीज़ को बीस रुपये में खरीद रहा है, तो आपने जो टी शर्ट पहन रखा है ये ये कॉस्ट प्राइस से फाइव टाइम्स टेन टाइम ज़्यादा ले रखा है। आपने जो वॉच पहन रखा है, जो जीन्स, जो भी हम लोग वेयर कर रहे हैं, तो दस से पंद्रह गुना कॉस्ट पे हम लोग बाय कर रहे हैं।
जी।
तो network marketing डायरेक्ट सेलिंग क्या करता है, मैन्युफैक्चर से कस्टमर को जोड़ देता है, दैट्स इट. उसके बीच के सारे के सारे चैनल एलिमिनेट हो जाते हैं। No wholesaler, no warehouse, no C and F agent, no advertisement, no Shahrukh Khan, कोई नहीं चाहिए। ये जो पैसा बचता है, the middle of this money, ये डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है माउथ पब्लिसिटी में, कि जो एक्चुअली में उसको रिकमेंड कर रहा है। इसको बोलते हैं द पावर ऑफ रिकमेंडेशन, कि आपने प्रोडक्ट रिकमेंड किया और आप जैसे आज की डेट में इन्फ्लुएंसर मार्केट है, तो क्या हो रहा है, वो आपने कोई एक कोर्स लॉन्च किया फॉर एन एग्जांपल और कोई इसको रिकमेंड करता है तो आप उसको कोई इंसेंटिव पास ऑन कर रहे हैं।
हम्म।
तो बस वही सिस्टम है, उस पूरा का पूरा स्ट्रक्चर डिजाइन किया जाता है उस तरीके से। वो अठारह रुपया जो वैसे भी कस्टमर को आज ही बीस रुपए का ही मिल रहा है मान लेते हैं, और डायरेक्ट सेलिंग के थ्रू भी बीस रुपए का ही मिल रहा है, लेकिन अभी वो अठारह रुपए उन लोगों में बट रहे हैं जिनको वो जानता है।
हम्म। हम्म।
पहले अठारह रुपए उन लोगों में बट रहे थे जिनको वो नहीं जानता।
हम्म।
तो direct selling is very simple process.
Hmm.
Direct selling business नहीं है, बिजनेस करने का एक तरीका है, you know, कि वो जो पैसा बीच का वेस्ट हो रहा था हमारी नज़र में कि हम फालतू पैसा पे कर रहे थे, तो वो लोगों के अंदर ही डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है।
आप अब भी एक्टिव हो MLM में?
Hundred percent.
और आपका आप प्रोडक्ट क्या सेल करते हो?
We are into health products, we are into cosmetics, we are into home care products.
Okay, okay.
We have a range of more than five hundred plus products.
Hmm.
पाँच सौ ज़्यादा प्रोडक्ट्स को हम लोग सेल करते हैं।
So you are one of the few people who's done it successfully and ethically. और ये हर like people know it and that's why people back you. Uh, I also एक, एक और मतलब when we were preparing for the podcast, I wanted to tell you one thing. जो आप numbers आपके YouTube पे देखते हो, अगर इस चीज़ को थोड़े से spiritual perspective से देखा जाए तो you always get the results based on the value you put out in the world. क्योंकि आपने इतना ज़्यादा वैल्यू डाला है, it returns to you as money. Money is energy, fame is energy. तो it, it's a sign of ethical business.
आप जब तक एथिक्स फॉलो नहीं करते हो तो आप लंबा चल नहीं सकते यार, मुझे ऐसा लगता है। वो शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में आप मर जाएंगे।
अक्सर MLM के अगेंस्ट जो डिबेट होती है, it's about a lack of ethics, कि बहुत सारे MLM schemes होते हैं जहाँ एथिक्स।
दोस्त, प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम ये कि ऐसा कौन सा बिजनेस है जिसमें अनएथिकल एक्टिविटीज नहीं होती? Can you tell me the one business?
hmm. <laughs> मैं यूट्यूबिंग कहना चाहूँगा, पर जी जी, मैं मस्ती कर रहा हूँ।
मतलब मैं वैसे आपको एग्जांपल कोट कर रहा हूँ, जो मेडिकल लाइन है, क्या उसमें अनएथिकल प्रैक्टिसेस नहीं होती? आपको डेली न्यूज़पेपर में सौ एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। क्या जो एजुकेशन सिस्टम है उसमें अनएथिकल प्रैक्टिसेस नहीं होती? आपको सौ एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। जो बिल्डर लॉबी है सो कॉल्ड, जो प्रॉपर्टीज में फ्लैट्स बनाते हैं, वहाँ अनएथिकल प्रैक्टिसेस नहीं होती? आपको मिल जाएंगी कि फ्लैट्स डिलीवर नहीं हुए, लोगों से पैसा ले लिया, ऐसे बहुत सारे बिल्डर्स आपको मिल जाएंगे।
जी।
जो गोल्ड बेच रहे हैं, क्या वो हंड्रेड परसेंट प्योर बेच रहे हैं? तो आपको मिलेगा नहीं नहीं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो गलत तरीके से काम कर रहे हैं। जो इंश्योरेंस सेल कर रहे हैं, क्या हंड्रेड परसेंट बिल्कुल एथिकल तरीके से बेच रहे हैं?
हम्म।
तो आपको मालूम है नहीं, इसमें भी कुछ चोर लोग हैं, सब नहीं है।
जी।
तो हर बिजनेस के अंदर अच्छे लोग भी हैं और बुरे लोग भी हैं। बिजनेस अच्छा बुरा नहीं है, बिजनेस तो अच्छा ही है यार, लेकिन उसको करने का तरीका गलत हो सकता है। तो वो हर बिजनेस में है, नॉट इन डायरेक्ट सेलिंग और network marketing.
आप, आप एक मैग्नीफाइंग ग्लास से इस बिजनेस के अनएथिकल एस्पेक्ट्स को समझा सकते हो, मतलब जो लोग अनएथिकल है।
हाँ, मैं बताता हूँ बिल्कुल, और ध्यान से सुनिएगा मेरी बात जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं। जहां पर भी कोई आपको क्विक रिच मनी का लालच देता है, वो आपको ट्रैप फंसा रहा है।
ओके।
जहां आपको ये बोला जा रहा है कि आपको मेहनत नहीं करनी, वो आपको ट्रैप में फंसा रहा है। जहां आपको ये बोला जा रहा है कि आपको करना कुछ नहीं है और हो बहुत कुछ जाएगा, वो आपको ट्रैप में फंसा रहा है।
हम्म। हम्म।
जहां आपको कहा जा रहा है कि आपको दो महीने में मर्सिडीज, बीएमडब्ल्यू, ऑडी, जगुआर आ जाएगी, वो आपको ट्रैप में फंसा रहा है। मेरा सिंपल सा फिलोसफी है, you have to give three to five years. आपको तीन से पांच साल देने ही होंगे इस बिजनेस में, और अगर आप ये कीमत नहीं दे सकते, बेटर है आप इस इंडस्ट्री में ना आए।
हम्म।
मतलब ये रातों रात करोड़पति बनाने का सपना जो भी लोग दिखा रहे हैं, वो आपको ट्रैप में फंसा रहे हैं। और देखो, लोग तो बदमाशी करेंगे, आपको अपना घर बचाना है, सावधानी हटी दुर्घटना घटी, राइट। आपको किसी ऐसे ट्रैप में नहीं फंसना जो आपको क्विक रिच मनी का लालच दे रहा है, जो मनी सर्कुलेशन में चला गया है, जो आपको कह रहा है कि तुम्हें कुछ नहीं करना है यार, जो give me this amount I will pay you X amount every month. ऐसे ऐसी कहानियां भी हमने सुनी है कि आप एक लाख रुपए दे दीजिए, हर महीने हम आपको बीस हज़ार रुपये दे देंगे, और लोग दे देते हैं।
हम्म। हम्म।
लोग इसलिए भी दे देते हैं क्योंकि लोगों में एक और प्रॉब्लम है कि वो मेहनत नहीं करना चाहते। हम बोल रहे हैं कि आपको मेहनत करना पड़ेगा, हम बोल रहे हैं आपको सड़क पर रगड़ना पड़ेगा, हम आपको कहते हैं कि आपको रिजेक्शन फेस करनी पड़ेंगी, आपको सेलिंग सीखनी पड़ेगी, डोर टू डोर जाना पड़ेगा, मेहनत, रिजेक्शन भी होगा, लोग हाँ बोलेंगे प्रोडक्ट्स को, लोग ना बोलेंगे आपको, आपको सफलता इतनी आसानी से मिलने वाली नहीं है। लेकिन ऑन द अदर हैंड दूसरा आदमी कहता है कि तुम्हें ऐसा कुछ नहीं करना, just pay me five lakh rupees, I will give you fifty thousand rupees a month.
हम्म। हम्म।
वो मुझे कहता है तुम पागल हो, तुम कह रहे हो पचास हज़ार रुपये आएंगे एक साल के बाद, <laughs> ये कह रहा है पचास हज़ार रुपये आएंगे एक महीना, तो मैं वहाँ क्यों जाऊँ, मैं इसके पास क्यों ना जाऊँ।
हम्म। हम्म।
तो वो एक ट्रैप है और आदमी कंफर्ट जोन में जाता ही जाता है।
हम्म।
You know, अगर आदमी को दो चॉइस दो कि एक तो सुबह छः बजे चार बजे उठना है, एक आठ बजे उठना है, तो बोलेगा यार आठ बजे ठीक है आराम से उठेंगे टाइप्स। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस ट्रैप में फंस जाते हैं।
हम्म।
तो मैं उन सबको ही बोलना चाहूँगा कि यार this is not a quick rich money, ये एक दिन में करोड़पति बनाने का सपना देखना बहुत बेवकूफ़ी है। मुझे बाईस साल हो गए हैं इस फील्ड के अंदर, बाईस साल के बाद आज मैं बात बोल सकता हूँ कि आपको स्टेबल रुकना पड़ेगा थ्री टू फाइव ईयर्स, और ये ट्वेंटी ट्वेंटी नहीं है, ये टेस्ट क्रिकेट है, you have to stay here.
हम्म। आपने बैड बॉय बिलियनर्स देखा है नेटफ्लिक्स पे?
नहीं,
तीन एपिसोड है, एक एपिसोड सहारा के बारे में, एक एपिसोड नीरव मोदी के बारे में और एक एपिसोड विजय माल्या के बारे में। और तीन केस स्टडीज दी गई है about how businesses can go wrong. Vijay Mallya की, और और हर एपिसोड से एक लर्निंग निकल के आती है। विजय माल्या की गलती थी ग्रीड। उनका एक बहुत सक्सेसफुल अल्कोहल बिजनेस था यूनाइटेड स्पिरिट्स, और उनका ग्रीड था सोसाइटल स्टेटस, क्योंकि people used to look down on him upon him कि यार आप दारू बेच के पैसे कमा रहे हो। तो उन्हें एक एथिकल बिजनेस खड़ा करना था खुद के फेम के लिए, खुद के स्टेटस के लिए, खुद के ब्रांड के लिए। इसलिए किंगफिशर एयरलाइंस की शुरुआत करी and he mismanaged that business. फिर से टी ट्वेंटी खेलने की कोशिश करी, unrealistic aspects of product setup.
वो कहते हैं ना कि दुनिया में मॉडल्स होते हैं, बिजनेस मॉडल्स, और किंगफिशर में सिर्फ मॉडल्स थे।
हाँ हाँ, लिटरली वही था। बेसिकली uh, उन्होंने I I feel it was a rich boy problem. मतलब उन्होंने खुद कभी कुछ बिजनेस स्टार्ट नहीं किया था। Rich boy tried starting something without understanding fundamentals.
Motive कुछ और था, you know, मोटिव बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आप कोई भी चीज़ कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं।
Hmm
There is a book called why by Simon Sinek, है ना, कि why you are doing what you are doing, मतलब आप जो कर रहे हैं वो उसका पीछे कारण क्या है।
hmm ji hmm
अगर फेम एक कारण है तो आप क्लैप्स हो जाएंगे,
हम्म आ
आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं तो एक अलग बात है।
हम्म और ये एक बैडली बिल्ट बिजनेस को रन करने के लिए लोन्स लिए, फिर वो बिजनेस डूब गया आम, और फिर भाग गए वो। नीरव मोदी आ, को आई थिंक उन, उनका भी प्रॉब्लम सिमिलर था in in a different industry. उन्हें भी स्टेटस चाहिए था। आ, उनकी विजन एक्चुअली अच्छी थी but he wasn't a good businessman. तो आ, I think he expected कि मार्केट बहुत बड़ा होगा, but again his game was very status oriented. और आई बिलीव इवन सहारा श्री की गेम वही थी, स्टेटस ओरिएंटेड, कि उन्हें सम्मान चाहिए था, उन्हें he wanted to be at the same level as God. और वो, वो डॉक्यूमेंट्री से आपको ये सच के बारे में पता चलता है। पर at the end of it they all, all three have just brought suffering upon themselves.
देखो मैं एक ही बात बोलता हूँ दोस्त कि अगर वो पावर पॉइंट है ना, स्विच है उसके अंदर, और दुनिया का सबसे रईस आदमी एलन मस्क उसके अंदर छुएगा तो वो करंट मारेगा उसको।
Hmm.
दुनिया का सबसे गरीब आदमी उसको छुएगा तो करंट मारेगा। उसको फ़र्क नहीं पड़ता कि आप रिच हैं कि पुअर हैं, वो अपना धर्म निभाता है कि जो गलती करे ठोक दो।
Hmm. Hmm.
तो जो एथिक्स है ना, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप एलन मस्क हैं कि आप सुब्रत रॉय हैं कि आप नीरव मोदी हैं। कहना एथिकल से छेड़छाड़ नहीं, नीति नियम सिद्धांत से जिसने छेड़छाड़ करी लॉन्ग टर्म में गया वो।
Hmm. TRS Clips Hindi के इस क्लिप देखने के लिए थैंक यू दोस्तों, लव टू यू ऑल। नीचे हमने लिंक किया है इस पूरे के पूरे Podcast को, यानी पूरे एपिसोड को, उसके नीचे हमने लिंक किया है एक ऐसी प्लेलिस्ट को जिसे देखकर आपको बहुत मजा आएगा।